डियर फ्रेंड्स, आज की क्लास में हम करेंगे Avocado cultivation। तो फ्रेंड्स, इस क्लास में हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आने वाले सभी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स को लेकर चलेंगे। तो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं। अवोकेडो, जिसका कॉमन नेम है butter fruit, fruit of new world, और इसका साइंटिफिक नेम है पर्सिया अमेरिकाना। तो फ्रेंड्स, यह लाउरेसी फैमिली की एक फ्रूट क्रॉप है जिसका ओरिजिन प्लेस जो है साउथ मेक्सिको है। और प्रोडक्शन में भी देखें तो वर्ल्ड वाइड प्रोडक्शन मेक्सिको जो है वह कल्टीवेशन में लीड करता है। और इसमें अगर क्रोमोसोम नंबर देखें तो मोनोसोमिक नंबर यानी x is equal to twelve और two n is equal to twenty four है। तो फ्रेंड्स, अवोकेडो जो है इसका पेड़ डेंस एवरग्रीन होता है और अप टू 80 फीट तक की हाइट ले लेता है। यह ट्रॉपिकल और मेडिटेरानियन रीजन में ग्रोन किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर डाइकोगेमी जो है P D S D type पाई जाती है, यानी प्रोटोगाइनस डाईयूरनली साइनक्रोनस डाइकोगेमी। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन अराइज होता है डाइकोगेमी क्या है? डाइकोगेमी वह स्थिति है जिसमें पुष्प के नर और मादा भाग जो है उनका परिपक्वता काल भिन्न भिन्न होता है, तो यही डाइकोगेमी है। तो अवोकेडो में P D S D type की डाइकोगेमी पाई जाती है। तो इसी डाइकोगेमी के कारण इसमें पार्शियली सेल्फ पोलिनेटिंग कैपेसिटी पाई जाती है। Friends, long juvenile period hampers breeding programme in avocado. और अगर इसमें फ्लावर्स देखें तो इसमें ग्रीनिश येलो फ्लावर्स पाए जाते हैं और इसका इन्फ्लोरेसेंस जो है वह कंपाउंड पेनिकल ऑफ रेसिम होता है और इसमें पोलिनेशन जो है इंसेक्ट के द्वारा होता है, मेनली हनी बीज के द्वारा होता है। तो फ्रेंड्स, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि अवोकेडो में P D S D type protogyny पाई जाती है। और ये प्रोटोगाइनी का मतलब क्या होता है? प्रोटोगाइनी वह स्थिति होती है जब पुष्प में मादा भाग जो है नर भाग की बजाय पहले मैच्योर हो जाता है, इसलिए इसमें सेल्फ पोलिनेशन नहीं हो पाता है। लेकिन पीडीएसडी होने के कारण यह पार्शियली सेल्फ पोलिनेटेड प्लांट है। तो यह जो प्रोटोगाइनी है, प्रोट्रेंड्री है, यह सभी अवस्थाएँ जो है डाइकोगेमी के अंतर्गत आने वाली अवस्थाएँ हैं और यह क्रॉस पोलिनेशन को बढ़ावा देती हैं। तो अगर इसका फ्रूट देखें तो अवोकेडो का जो फ्रूट है वह क्लाइमेक्ट्रिक है, सिंगल सीड का पियर शेप्ड फ्रूट है और इसके फ्रूट को हम बेरी कहते हैं। इसका एडिबल पोर्शन है पेरिकार्प। तो अगर मोस्ट इम्पोर्टेंट कमर्शियल फ्रूट देखें तो यह केन्या के अंदर ग्रोन किया जाने वाला मोस्ट इम्पोर्टेंट कमर्शियल फ्रूट है। फ्रेंड्स, अब इसका देखते हैं साइड इफेक्ट। तो फ्रेंड्स, यह जो अवोकेडो है इसकी लीव्स, बार्क, स्किन और इसकी जो पिट है, इसके अंदर एक toxic fatty acid derivative persin पाया जाता है, जो कि एनिमल्स जैसे कि कैट, डॉग, बर्ड्स, हॉर्स, इन सब के लिए डिटेरीमेंटल होता है, हार्मफुल होता है, जो कि इनके डेथ का भी कारण बन सकता है। अब देखते हैं न्यूट्रिशन वैल्यू। तो फ्रेंड्स, यह जो फ्रूट है वह एक सलाद फ्रूट है, इसे हम सलाद की तरह भी काम में ले सकते हैं। इसी तरह soup, ice cream, milk shake, इन सब के अंदर यह फ्लेवरिंग एजेंट का काम करता है। और सैंडविच के अंदर या अदर प्रोडक्ट के अंदर यह मीट के सब्सटीट्यूट की तरह काम करता है, क्योंकि इसमें high mono unsaturated fat content पाया जाता है। <clears throat> इसी तरह avocado का जो फ्रूट है वह जिंक, सेलेनियम, पोटेशियम, फेरस और विटामिन बी रिच होता है। इसी तरह इसमें फैट जो है 24 से 26 परसेंट पाई जाती है और शुगर कंटेंट जो है 1 परसेंट तक इसमें पाया जाता है। तो यहाँ पर हम avocado के फ्रूट को देख पा रहे हैं। अब है मेडिसिन वैल्यू। तो फ्रेंड्स, इसके अंदर वन परसेंट शुगर कंटेंट होता है, इसलिए यह डायबिटिक पेशेंट्स के लिए हाई एनर्जी फ़ूड की तरह रिकमेंड किया जाता है। यह बॉडी में कोलेस्ट्रॉल लेवल को इम्प्रूव करता है। इसी तरह इसका जो ऑयल है उसका प्रयोग जो है कॉस्मेटिक्स बनाने में काम में लिया जाता है। और इसकी अगर एनर्जी वैल्यू देखें तो यह एनर्जी वैल्यू जो है बनाना से ट्वाइस होती है। अब देखते हैं क्लाइमेट एंड सॉइल। तो फ्रेंड्स, यह है tropical and sub tropical climate जहाँ पर माइल्ड विंटर होती है और एनुअल रेनफॉल जहाँ पर 125 से 180 सेंटीमीटर होती है, इसके लिए सूटेबल रहती है। और फ्रेंड्स, इसमें फ्लावरिंग और फ्रूट सेट के टाइम हाई ह्यूमिडिटी होना अच्छी क्रॉप के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। इसी तरह फ्रेंड्स, अगर हम सॉइल देखें तो avocado cultivation के लिए loamy to sandy loam soil जिसका पीएच फाइव टू सेवन हो, इसके लिए सुटेबल रहता है। लेकिन यह जो मृदाएँ हैं वह वाटर लॉगिंग कंडीशन वाली नहीं होनी चाहिए, यानी जलमग्न दशाएँ जो है यह इसके लिए डिटेरीमेंटल मानी जाती है। अब देखते हैं प्रोपेगेशन यानी avocado का प्रवर्धन। तो फ्रेंड्स, इसको seed, wedge grafting, T budding, air layering, इन सब के द्वारा प्रोपिगेट कर सकते हैं। अगर हम सीड से प्रोपिगेट करना चाहते हैं तो इसमें एक ड्रॉबैक है कि सीड से प्रोपिगेटेड जो ट्री होते हैं वह सिक्स टू टेन ईयर की एज में बियरिंग शुरू करते हैं, यानी इसमें लेट बियरिंग होती है। और जो सीड्स होते हैं उनमें स्कैरिफिकेशन ट्रीटमेंट करना ज़रूरी होता है। इसके लिए हॉट वाटर ट्रीटमेंट किया जाता है, जिसमें 50 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर 30 मिनट्स तक सीड्स को ट्रीट किया जाता है।
इसी तरह अगर हम वेज ग्राफ्टिंग देखें तो वेज ग्राफ्टिंग का सुटेबल टाइम है जनवरी से दिसंबर और टी बडिंग जो है फरवरी मार्च में की जाती है। और अगर हम प्लांटिंग में देखें तो प्लांटिंग के लिए सुटेबल डिस्टेंस है सेवन इंटू सेवन मीटर, यानी दो प्लांट्स के बीच में सेवन मीटर की डिस्टेंस रखनी है। इसी तरह अगर हम वेज ग्राफ्टिंग के अंतर्गत हम रूट स्टॉक देखें तो इसके लिए प्यूबेला जो रूट स्टॉक है वह काम में लिया जाता है। नेक्स्ट है वाटरिंग। तो फ्रेंड्स इसकी जो पत्तियाँ हैं, अवोकेडो ट्री की जो पत्तियाँ हैं लार्ज सॉफ्ट लीव्स होती हैं, इसलिए इसमें रेगुलर वाटरिंग होना ज़रूरी है। और इसका अगर मोस्ट क्रूशियल पीरियड देखें तो जनवरी से अप्रैल जो है इरिगेशन के लिए मोस्ट क्रूशियल पीरियड है। उस समय उस समय इसको टाइम टू टाइम वाटरिंग करना बहुत ज़रूरी है। अब देखते हैं क्लासिफिकेशन। तो फ्रेंड्स इसकी जो वैरायटीज़ है इनको थ्री डिस्टिंक्ट हॉर्टिकल्चर रेसेस में डिवाइड किया गया है, मैक्सिकन, वेस्ट इंडियन और ग्वाटेमालन। तो जो मैक्सिकन वैरायटीज़ हैं उनके एग्जाम्पल है गॉटफ्राइड, ड्यूक, परनोड। इसी तरह वेस्ट इंडियन वैरायटीज़ के अगर हम एग्जाम्पल देखें तो ये है Black, Fuchsia, Pollock, Peterson, Prince, Simond, Waldin. तो फ्रेंड्स ये जो वेस्ट इंडियन वैरायटीज़ हैं इसके जो फ्रूट है वह पियर शेप के होते हैं। इसी तरह नेक्स्ट स्ट्रेन जो है वह है ग्वाटेमालन स्ट्रेन यानी ग्वाटेमालन वैरायटीज़। तो यह जो ग्वाटेमालन वैरायटी है यह ओवल शेप के फ्रूट रखती हैं। इसके एग्जाम्पल है Bennett, Itsuma, Lina, purple green, Fairchild, Queen, Taylor. Other varieties है पोलोक। तो फ्रेंड्स जो पोलोक वैरायटी है इसका प्रयोग सैलिनिटी की वाले स्थानों पे काम में लिया जाता है। इस इसके द्वारा सैलिनिटी को ओवरकम किया जा सकता है। ड्यूक वैरायटी जो है वह कोल्ड हार्डीनेस रखती है और रूट रोट रेजिस्टेंट वैरायटी है, यानी कोल्ड सीजन में भी यह अच्छी तरह सर्वाइव कर सकती है, कोल्ड रीजन में भी। और बर्ग के द्वारा अवोकेडो वैरायटी को उनके फ्लावरिंग पैटर्न के बेस पर ए और बी कैटेगरी में क्लासीफाई किया गया है। तो ए कल्टीवर्स में आता है Hass, Gwen, Lamb Hass, Pinkerton, Reed. इसी तरह बी कल्टीवर्स में आता है Bacon, Ettinger, Furet, Sharwil, Zutano, Surprise और वॉल्टर हॉल। और अदर वैरायटीज़ है Lula, Hass, Yulia, Reed, Puebla, Leon, Tonage और टिएगो। और इसी तरह जो पिंकर्टन वैरायटी है वह एक्सीलेंट पीलिंग रखती है और हास वैरायटी है इसकी सेल्फ लाइफ जो है बहुत अच्छी होती है और इसी तरह इसमें लॉन्गेस्ट हार्वेस्टिंग सीजन पाया जाता है।
इसी तरह नेक्स्ट हम फिर यहाँ पर अवोकेडो बेरीज को देख पा रहे हैं। अब देखेंगे हाइब्रिड तो इसमें जो फ्यूरेट हाइब्रिड है, वह most leading cultivar in the world export market रखता है। और यह जो हाइब्रिड है, वह कैलिंसन और विंसलॉन्सन का क्रॉस है, यानी मैक्सिकन और ग्वाटेमालन स्ट्रेट एवोकाडो का क्रॉस से तैयार किया गया है। फ्रेंड्स, यह एंथ्रेक्नोज और स्कैब के लिए ससेप्टेबल होता है और इसी तरह यह फाइटोपथोरा के लिए भी रेजिस्टेंट नहीं है। और इस हाइब्रिड की जो स्किन है, फ्रूट की जो स्किन है, वह राइपनिंग स्टेज पर भी ग्रीन बनी रहती है। तो फ्रेंड्स, ये सब था अवोकेडो की वैरायटीज़ के बारे में। अब देखते हैं बियरिंग हैबिट। तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि अवोकेडो जो है वह एवरग्रीन ट्री है, एवरग्रीन फ्रूट प्लांट का ट्री है और इसमें बाई एनियल स्थिति पाई जाती है। बाई एनियल यानी एकांतर फलन की स्थिति पाई जाती है। तो इसको हम गर्डलिंग के द्वारा इम्प्रूव कर सकते हैं। गर्डलिंग में क्या किया जाता है कि जो फलन वाली शाखाएँ हैं वहाँ पर या तो वी नोच करके हम बार्क रिमूव करते हैं या बार्क का रिंग के रूप में बार्क को उतारा जाता है। तो यह सब जो है बियरिंग को इम्प्रूव करते हैं। अब देखते हैं ट्रेनिंग एंड प्रूनिंग। तो फ्रेंड्स, ट्रेनिंग के अंतर्गत अवोकेडो का जो ट्री है या जो प्लांट है उसमें 70 सेंटीमीटर तक की हाइट तक सॉइल से या ग्राउंड लेवल से 70 सेंटीमीटर की हाइट तक बेयर स्टेम रखा जाता है। उसके बाद वे सेंट्रल स्टेम शूट को डेवलप करते हुए स्पेस्ड साइड ब्रांचेस को डेवलप किया जाता है। इसी तरह नेक्स्ट है प्रूनिंग। तो प्रूनिंग में क्या किया जाता है, जो शूट्स होती हैं उनमें कटिंग बैक की जाती है और उनकी जो टर्मिनल बड्स होती है उनको रिमूव किया जाता है। इसी तरह ग्राफ्ट यूनियन के नीचे अगर स्कर्स की ग्रोथ हो जाती है तो उनको भी रिमूव किया जाता है। और इसमें प्रूनिंग का बेस्ट टाइम देखें तो यह है डोरमेंसी पीरियड। अब देखते हैं मैच्योरिटी साइन, यानी यह अवोकेडो जो फ्रूट है, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि एक क्लाइमेक्ट्रिक फ्रूट है और इसमें प्रॉपर मैच्योरिटी साइन आने पर ही इसकी हार्वेस्टिंग की जाती है। और क्योंकि यह जो फ्रूट है वह पेड़ पर राइपन नहीं होता है, तो कुछ वैरायटीज़ में मैच्योरिटी आने पर वाइटिश अपीयरेंस आ जाती है। इसी तरह जो ग्रीन टाइप वैरायटी है उसके अंदर फ्रूट के पेडंकल पर रस्ट लाइक स्पॉट बन जाते हैं और इनका जो स्टेम एंड होता है वह येलोइश हो जाता है। इसी तरह जो डार्क वैरायटी है वह ग्रीन से पर्पल और ब्लैक कलर की हो जाती है। तो फ्रेंड्स, इसके अलावा फ्रूट मैच्योरिटी का डिटर्मिनेशन जो है फ्लोटिंग मेथड से भी किया जा सकता है। तो फ्लोटिंग मेथड में क्या करते हैं कि जो फ्रूट्स होते हैं उनको वाटर में फ्लोट किया जाता है और जो फ्रूट राइपन होते हैं, मैच्योर होते हैं, वह वो वाटर में फ्लोट कर जाते हैं और जो अनराइप होते हैं वह डूब जाते हैं। अब देखते हैं हार्वेस्टिंग। तो फ्रेंड्स, साउथ इंडियन कंडीशंस के अंदर इसकी हार्वेस्टिंग अगस्त से सितंबर में कर ली जाती है और अगर कमर्शियल पर्पज़ में देखें तो इसके जो फ्रूट्स होते हैं उनको हार्ड और ग्रीन स्टेज पर हार्वेस्ट किया जाता है और उनको कूलर के अंदर या कूलर प्लेसेस में 3.3 से 5.6 डिग्री टेम्परेचर पर रखा जाता है जब तक कि वे फाइनल डेस्टिनेशन पे पहुँचा नहीं दिए जाते हैं। अब देखते हैं एवरेज यील्ड। तो फ्रेंड्स, मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि जो सीड से तैयार किए जाते हैं पौधे उनमें लेट बियरिंग होती है, लेकिन जो ग्राफ्टेड प्लांट होते हैं वो तीन से चार साल की उम्र में, ट्रांसप्लांटिंग के तीन से चार साल की उम्र में यह उत्पादन करना शुरू कर देते हैं। अगर एवरेज यील्ड देखें तो 400 से 500 फ्रूट पर ट्री होती है और पर हेक्टेयर देखें तो यह 7 से 20 टन पर हेक्टेयर तक उपज दे देता है। अब देखते हैं स्टोरेज। तो फ्रेंड्स, इसकी जो फ्लूरेट और हास वैरायटी है उनको हार्वेस्टिंग के तुरंत बाद five to seven degree temperature पर कूलिंग करना ज़रूरी है ताकि इसमें मॉइस्चर का लॉस ना हो। इसी तरह अदर जो वैरायटी है उनको six to nine degree temperature पर 80 to 90 percent relative humidity के साथ एक मंथ तक स्टोरेज किया जा सकता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इसमें लगने वाले इंसेक्ट पेस्ट। तो इसमें लगने वाले कीट है फॉल्स कॉर्डिंग मोथ और फ्रूट फ्लाइज। इसी तरह फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर आता है ड्राई नेक। तो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर क्या है? फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर यानी ऐसी व्याधियाँ पौधे के अंदर जो कि पोषक तत्वों की कमी के कारण या वातावरणीय दशाओं के अनियमित होने के कारण आती है, तो यह फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर कहलाती है। और अवोकाडो में पाए जाने वाला मेजर फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है ड्राई नेक। तो फ्रेंड्स, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये ड्राई नेक वाला क्वेश्चन कई बार आ चुका है। अब इसमें लगने वाली इंपॉर्टेंट डिजीज है anthracnose, cercospora fruit spot, scab, dieback और रूट रोट। तो फ्रेंड्स, यह सभी डिजीज़ फंगल डिजीज़ है और ये जो सर्कोस्पोरा फ्रूट स्पॉट है इसके कारण अवोकेडो में अप टू सिक्सटी परसेंट तक लॉस हो जाता है। इसी तरह स्कैब जो है वह भी फंगल डिजीज़ है जो कि ह्यूमिड एरियाज़ के अंदर ज़्यादा होती है। इसी तरह डाईबैक और रूट रोट जो है वह फाइटोफथोरा सिनामोमी फंजाई के द्वारा होता है और यह अवोकेडो में पाई जाने वाली मोस्ट सीरियस डिजीज़ है। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास में हमने अवोकेडो से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को देखा है। Friends, hope you enjoyed this video. Thanks for watching.